जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जनवरी माह के दूसरे सप्ताह के तुला राशिफल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए 8 जनवरी से 14 जनवरी तक का समय कैसा रहने वाला है और इन सात दिनों में क्या-क्या योग बनने वाले हैं, कौन से ग्रह राशि परिवर्तित करेंगे और उनका प्रभाव आपके ऊपर कैसा होगा, इन सात दिनों के बारे में सब कुछ हम जानेंगे विस्तार से। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक नहीं किया है चैनल सब्सक्राइब, और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। साथ ही घंटी के बटन को भी दबा दें, इससे हमारी सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकेगी। तो देखिए, तुला राशि की हम बात कर रहे हैं और ये जो सप्ताह होगा इसमें कई ग्रहों का राशि परिवर्तन होने वाला है, यानी जो पहला राशि परिवर्तन है वो इन सात दिनों में होने वाला है। 9 जनवरी को शुक्र ग्रह राशि परिवर्तित करेंगे, शुक्र ग्रह कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे और वहीं 13 जनवरी को बुध का राशि परिवर्तन होगा, बुध मकर राशि में प्रवेश करेंगे और 14 जनवरी शाम को सूर्य का राशि परिवर्तन होगा, सूर्य मकर राशि में प्रवेश करेंगे। तीन तीन ग्रह अपनी राशि परिवर्तित कर रहे हैं, जिनका प्रभाव भी इन दिनों में आपके ऊपर देखने को मिलेगा। तो चलिए जान लेते हैं विस्तार से कि ये सात दिन आपके लिए किस तरह से योग्य लाभदायक रहने वाले हैं, क्या सावधानी आपको बरतनी होगी। तो 8 जनवरी से 10 जनवरी तक चंद्रमा जो है वो मिथुन राशि में रहेंगे और मिथुन राशि में चंद्रमा की स्थिति जो होगी वो आपके लिए बहुत ही अच्छी स्थिति यहाँ आपके लिए रहने वाली है, क्योंकि भाग्य स्थान में आपके चंद्रमा रहने वाले हैं। भाग्य स्थान में चंद्रमा होंगे, बेहद मजबूत स्थिति होगी। मिथुन राशि के चंद्रमा इन तीन दिनों को आपके लिए बड़ा ही लाभकारी दिन बना रहे हैं, यानी सप्ताह की शुरुआत आपके लिए बड़ी ही खुशियों के साथ होने वाली है। इस समय आपको अपने सभी कामों में अपने भाग्य का साथ देखने को मिलेगा। आप इस समय संपत्तिवान होंगे, यानी आप अधिक से अधिक धन कमाएंगे। जिस भी कार्य क्षेत्र में आप काम करते हैं वहां आपका भाग्य आपका साथ देगा। कम मेहनत में ज़्यादा सफलता मिलने के योग आपके लिए इस समय बने हुए हैं। इस समय आप अपने कार्य के प्रति पूरी तरह से समर्पित होंगे, कार्यशील होंगे, न्याय प्रेमी होंगे। जो वैसे भी तुला राशि न्याय प्रेमी होती है, तोल कर सभी चीज़ों का न्याय करती है, लेकिन यहाँ आपके अंदर न्याय करने की भावना बहुत अधिक अधिक जागेगी। कुछ भी गलत आप बर्दाश्त इन दिनों में नहीं कर पाएंगे। आपका साहस देखने लायक होगा, पराक्रम देखने लायक होगा। हर कार्य को पूरे साहस के साथ करेंगे, हर जिम्मेदारी को पूरी साहस के साथ आप निभाएंगे। इस समय आपका मन बड़ा कोमल होगा, आप प्रेम के प्रति बड़ी समर्पित होंगे। तो ये जो समय होगा, ये तीनों ही दिन आपके लिए बड़े ही भाग्यशाली समय साबित होने वाले हैं। नौवां घर जो होता है वो बृहस्पति से संबंधित घर होता है और चंद्रमा का परम मित्र होता है। इसीलिए यहाँ चंद्र और गुरु बड़ा अच्छा ये संयोग बन रहा है। यहाँ आपको सभी सुख सुविधाओं की प्राप्ति होने वाली है। तो जो सप्ताह की शुरुआत है बहुत खास आपके लिए होगी। मन आपका बड़ा धार्मिक रहेगा और धार्मिक कामों की तरफ आप इस समय प्रेरित भी होंगे। मंदिर जा सकते हैं आप या फिर किसी धार्मिक कार्यक्रम का हिस्सा आप बन सकते हैं। तो बड़ा अच्छा समय रहेगा। संतान के सुख की प्राप्ति का योग आपके लिए बना हुआ है। संतान की तरफ से कोई खुशी की बात भी आपको इस समय सुनने को मिल सकती है। और ये जो समय है ये मित्र के जरिए कोई धन की प्राप्ति आपको करा सकता है या किसी मित्र की सहायता से आप अपने जो रुके हुए कार्य हैं उन कार्यों को इस समय आप पूरा कर सकते हैं। इसके अलावा 9 जनवरी को शुक्र का राशि परिवर्तन भी होगा। 9 जनवरी को शुक्र भी अपनी राशि बदल रहे हैं, कुंभ राशि में जा रहे हैं और शुक्र तो आपकी राशि के स्वामी भी हैं, तो इसलिए ये जो शुक्र का गोचर होगा ये आपके लिए बड़ा महत्वपूर्ण इन दिनों में रहने वाला है। और ये राशि स्वामी होने के अलावा आपके आठवें भाव के स्वामी भी हैं और आपके पांचवें भाव में गोचर करेंगे। तो पांचवें भाव का जो पांचवा जो भाव होता है वहाँ वो होता है हमारी शिक्षा का भाव, हमारी बुद्धि का भाव, प्रेम संबंध का भाव, संतान का भाव। तो यहाँ ये शुक्र आपके लिए बड़े भाग्यशाली योग बना रहा है। इन तीनों ही दिनों में आपके जो संतान की तरफ से बड़ी खुशी की बात आपको सुनने को ज़रूर मिल सकती है। संतान का सुख मिल सकता है और शिक्षा के क्षेत्र में संतान बहुत अच्छा कर सकती है। उनका जो प्रदर्शन होगा वो काफ़ी सराहनीय रहने वाला है। आप हर विषय पर अपनी पकड़ को मजबूत बनाकर रखेंगे। आपकी एकाग्रता यहाँ बढ़ी रहेगी, बहुत अच्छी आप की एकाग्रता यहाँ रहेगी, यानी कम मेहनत में अधिक लाभ आपको मिलेगा। इस दौरान आप अगर किसी शेयर मार्केट से जुड़े हुए हैं तो वहाँ भी आपको लाभ देखने को मिलेगा। प्रेम संबंध बड़े कमाल के होंगे, मधुर संबंध रहेंगे और अपने साथी के साथ भी आप अच्छा व्यक्त बिताएंगे, रोमांटिक मूड में रहेंगे। तो दिन की जो शुरुआत है, सप्ताह की जो शुरुआत है, बहुत ही खास आपके लिए रहने वाली है। अब हम बात करते हैं 10 जनवरी, 11 जनवरी से और 13 जनवरी तक के बारे में। तो यहाँ चंद्रमा आपके कर्क राशि में रहेंगे। 13 जनवरी सुबह नौ बजकर पचपन मिनट तक कर्क राशि में रहेंगे, आपके दसवें भाव में रहेंगे। दसवां भाव जो होता है वो होता है आपके कर्म का भाव। तो यहाँ भी जो चंद्रमा की स्थिति है वो आपके लिए अच्छी बनी हुई है। इस समय भी आप बेहद, आपकी जो बुद्धि होगी वो बड़े चतुर बुद्धि आपकी कह सकते हैं और अपनी चतुरता से आप अपने सभी कामों को भी निकाल सकते हैं।
जो बिजनेसमैन है, जो व्यापारी हैं, उनका कार्य इस समय देखने लायक होगा। आप जो मेहनत करेंगे उसका फल आपको मिलेगा, क्योंकि जो दसवां भाव होता है वो शनि का भाव होता है और यहाँ शनि की ही चलती है। जब आप कोई काम करते हैं, कार्यक्षेत्र में जितनी मेहनत करते हैं तो उसका जो फल है वो आपको उसी के अनुसार मिलता है जब आप जितनी आप मेहनत करते हैं। तो यहाँ आपके काम का फल आपको मिलेगा, जैसे कर्म होंगे वैसा फल आपको मिलेगा। इस समय ये जो तीन दिन है ये मेडिकल क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए बेहद अच्छे दिन होंगे। आप मेडिकल फील्ड से किसी भी तरह से जुड़े हुए हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा ये समय रहेगा। आप शनि की कृपा से, शनि अभी अस्त चल रहे हैं तो शनि के बहुत ज़्यादा इफेक्ट आपके ऊपर देखने को नहीं मिलेंगे। और तो यहाँ आपके लिए कुछ ऐसे योग भी बन रहे हैं कि आपके लिए पैसों की आवक बनी हुई है। तो इन दिनों में आप के पास कहीं से पैसा भी आ सकता है और ये पैसा किसी ऐसी जगह से आ सकता है जहाँ आपने सोचा ना हो। इस समय जो जातक किसी इलेक्ट्रॉनिक्स से जुड़ा काम करते हैं, किसी शोध से जुड़ा हुआ काम करते हैं या शनि से संबंधित चीज़ों का व्यवसाय करते हैं, उनके लिए बहुत ही भाग्य फ़ायदेमंद ये समय साबित होगा। यात्राओं का योग भी बना हुआ है और धार्मिक यात्रा का योग आपके लिए बना हुआ है। ये जो धार्मिक यात्रा होगी ये आपके मन को सुकून देने वाली होगी। इस समय आपके भाग्य वृद्धि में भी ये यात्रा सब जो सहायक हो सकती है। तो ये तीन दिन भी आपके लिए अच्छे दिन बने हुए हैं। इसके अलावा तेरह जनवरी को बुध का राशि परिवर्तन भी हो रहा है और बुध का जो ये राशि परिवर्तन है ये आपके चौथे भाव में होगा और बुध ग्रह जो है आपके चौथे भाव में विराजमान होंगे। ये जो भाव होता है सुख शांति का भाव होता है। तो यहाँ आपके सुख शांति ये बड़ा अच्छा समय आपके लिए अनुकूल रहेगा। बुध का जो परिवर्तन है ये भी आपके लिए अच्छे योग बनाएगा। आप इस समय कुछ घर बदलने के बारे में सोच सकते हैं या फिर नया घर के निर्माण के बारे में सोच सकते हैं। तो और इस दशा में आप आगे काम करने के बारे में भी सोच सकते हैं, यानी घर का निर्माण करना, घर बदलना, न घर नए घर के लिए आप कुछ आवश्यक कागजातों को पूरा करना, तो ऐसे योग आपके लिए बनते हैं नजर आ रहे हैं। परिवार से जो दूर रहते हैं अपने परिवार से, वो अपने परिजनों से जल्दी ही मुलाकात भी कर सकते हैं या फिर घर आने का अवसर आपको प्राप्त हो सकता है। तो अच्छा ये घर पर मिलना, परिवार के साथ मेल-जोल रखना बड़ा अच्छा आपके लिए रहेगा। इस समय आपकी जो निर्णय लेने की क्षमता होगी वो बेहद अच्छी होगी। अपने कार्यक्षेत्र को लेकर आप अच्छे निर्णय ले पाएंगे और इस समय आपके लिए गए निर्णय आपको एक कोई पद भी प्रदान करा सकते हैं। तो आपके कार्यक्षेत्र में भी काफ़ी इजाफा दिख रहा है, अधिकारियों का साथ भी मिलता हुआ दिख रहा है। आपके जो सहकर्मी होंगे आपके आगे पीछे घूमते नजर आएंगे। ऐसे योग ही आपके लिए बने हुए हैं। आपकी पर्सनल लाइफ, आपकी प्रोफेशनल लाइफ दोनों ही बहुत अच्छी होगी। आप सोच विचार के साथ आगे बढ़ेंगे, दोनों चीज़ों में सामंजस्य बनाकर चलेंगे और हर चीज़ में अपनी स्पष्ट राय आप रखेंगे। साथ ही एक चीज़ का ध्यान रखें, ऐसे शब्दों का प्रयोग करें किसी भी कार्य को करते समय जिससे किसी को कष्ट ना पहुंचे। तो ये जो सप्ताह है, ये पूरा सप्ताह ही आपके लिए बड़े अच्छे योग बना रहा है और जिनकी कुंडली में बुध और शुक्र अच्छी स्थिति में बैठे हुए हैं, उनके लिए तो ये जो समय होगा, महाभाग्यशाली समय आपके लिए ये रहने वाला है। अब हम बात करते हैं तेरह जनवरी और चौदह जनवरी की। तेरह तक हमने बात कर ली है, चौदह जनवरी की बात करते हैं। तो तेरह जनवरी चंद्रमा राशि परिवर्तित करके सुबह को सिंह राशि में चले जाएंगे और चौदह जनवरी को सिंह राशि में होंगे। इसके अलावा चौदह जनवरी को रात्रि में सूर्य का राशि परिवर्तन होगा जो कि मकर राशि में होगा। तो यहाँ बुधादित्य योग का भी निर्माण होगा और ये जो चंद्रमा की स्थिति है आपके ग्यारहवें भाव में होगी। ग्यारहवां भाव लाभ का भाव होता है। तो देखिए पूरा जो हफ्ता है वहाँ चंद्रमा बहुत अच्छे योग आपके लिए बना रहा है। पहले भाग्य भाव में, उसके बाद आपके कर्म भाव में, उसके बाद लाभ भाव में। तो ये जो स्थितियां हैं बहुत अच्छी बनी हुई हैं और यहाँ ग्रहों का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त हो रहा है। तो चौदह जनवरी से बुधादित्य योग का निर्माण भी हो रहा है मकर राशि में। तो ये ये भी देखिए चौथे भाव में होगा, सुख के भाव में। तो जब सुख के भाव में बुध और सूर्य बैठेंगे तो आप सोचें कि आपके लिए कितना अच्छा ये समय रहने वाला है। तो ये समय भी आपके लिए लाभ की प्राप्ति कराने वाला होगा। तो ये लाभ आपको कब दिला सकता है? ये आपको लाभ तब दिलाता है जब आप अपने कार्यों पर ध्यान देते हैं, मेहनत करते हैं। अगर इस समय में आप मेहनत कर लेते हैं तो उसका रिजल्ट आपको पॉजिटिव ज़रूर मिलेगा। तो पूरे सप्ताह को आपको खुशी के साथ बिताना है। पूरे सप्ताह आप धन कमाने के बारे में सोचेंगे, कार्यक्षेत्र पर ध्यान देंगे, प्रेम संबंध अच्छा होगा, सभी कुछ यानी जीवन में अच्छा रहने वाला है। तो इस सप्ताह का पूरा लाभ उठाएं और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।